हाँ तो नमस्कार प्यारे दोस्तों, DJ Sir Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है, अभिनंदन है। हम बात कर रहे थे भारतीय इतिहास की और भारतीय इतिहास के अंतर्गत काफ़ी कुछ पढ़ लिया था। तो गुप्त काल के बारे में चर्चाएँ कर रहे थे, काल के बारे में कुछ पढ़ बाद प्यारे दोस्तों हमने लास्ट क्लास में जो चर्चाएँ की थी गुप्त काल के अंतिम शासक तक हमने चर्चाएँ कर ली थी। अब किस प्रकार से इनका साहित्यिक विकास, किस प्रकार से सामाजिक विकास, किस प्रकार से इनका यानी प्रशासनिक विकास, ये सारी चीज़ें हम गुप्त काल के बारे में तो आज आज और पढ़ेंगे, फिर कल से तो स्टार्ट करेंगे। देखते हैं क्या क्या इसका सबसे पहले हम बात करने जो जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, साहित्य की बात करने जा रहे हैं, की बात करते जा रहे हैं गुप्तकालीन साहित्य बात जा करने जा रहे हैं। गुप्त काल का साहित्य, क्या काल का साहित्य की बात करते हैं, जहाँ से हमें इस गुप्त काल के बारे में जानकारियाँ मिलती है, जानकारी तो साहित्य माना जाता है। सबसे पहले बात करें तो रामायण जो महाभारत है, रामायण और महाभारत को कहा जाता है अंतिम रूप जो देने का कार्य किया गया है वो गुप्त काल में ही दिया गया था। कब दिया गया था? वही गुप्त काल में ही रामायण और महाभारत को अंतिम रूप देने का कार्य किया गया था। और बात करें कि मैक्स मूलर ने गुप्तकालीन या गुप्तकालीन जो साहित्य है उसको पुनर्जागरण का काल माना है। मैक्स मूलर जो हमारे इतिहासकार हुए हैं, मैक्स मूलर ने कहा कि जो इसका साहित्य गुप्तकाल का साहित्य है, इन्हें पुनर्जागरण का काल कहा जा सकता है। ये थोड़ा सा विशेष रूप से ध्यान रखने। गुप्तकाल में कहा जाता है कि संस्कृत को राष्ट्रीय शब्द या राष्ट्रीय भाषा के रूप में पुकारा जा चुका था। किसके रूप में? राष्ट्रीय भाषा घोषित थे, अर्थात राष्ट्रीय भाषा के रूप में भाषा हुआ करती थी, संस्कृत हुआ करती थी। राष्ट्रीय भाषा कौन सी हुआ करती थी? संस्कृत हुआ करती थी। और संस्कृत जो गुप्तकाल की महत्वपूर्ण भाषा मानी जाती है। तो यहाँ पर दो तीन चीजें मैं लिख देता हूँ। एक तो ये आपको ध्यान रखना है, क्या? रामायण, रामायण व महाभारत, महाभारत को अंतिम रूप दिया गया, अंतिम रूप दिया गया। ठीक है। और बात करें कि प्रमुख भाषा, गुप्तकाल की प्रमुख भाषा, गुप्त काल की प्रमुख भाषा या राष्ट्रीय भाषा कहें, प्रमुख भाषा तो वो कौन सी हो जाएगी? संस्कृत। कौन सी हो जाएगी? संस्कृत।
हो जाएगी भाई? संस्कृत। गुप्त काल की महत्वपूर्ण भाषा मानी जाती है, जो कौन सी मानी जाती है भाई? संस्कृत मानी जाती है। गुप्त काल के कहा जाता है राष्ट्रभाषा बन गई थी, अर्थात एक प्रकार से इसे राष्ट्रीय भाषा बना दिया गया था। क्या बना दिया गया था इसे? राष्ट्रीय भाषा बना दिया गया था। क्या बना दिया गया था भाई? इसे राष्ट्रीय भाषा बना दिया गया। क्या बना दिया गया था? इसे क्या बना दिया गया था? राष्ट्रीय भाषा बना दिया गया था। क्या बना दिया गया था? एक प्रकार की राष्ट्रीय भाषा बना दिया गया था या राष्ट्रभाषा बना दिया गया था। वो संस्कृत को किस समय? गुप्त काल के समय, गुप्त काल के समय कहा जाता है। अब बात करें तो इसके प्रमुख कवियों की बात करें या प्रमुख लेखकों की बात करें, जहाँ पर जो मुख्य मुख्य नाम देखने को मिलते हैं हम उनकी चर्चाएं करते हैं। सबसे पहले सबसे पहले लिखते हैं हरिसेन। कौन सा? हरिसेन। तो ये बहुत महत्वपूर्ण विद्वान हुआ, ये गुप्तकालीन विद्वान माना जाता है। हरिसेन, वीरसेन साहब, वीरसेन कौन? वीरसेन कौन भाई? वीरसेन भी गुप्तकाल का विद्वान माना जाता है। और कौन माना जाता है? वत्स भट्टी। कौन भाई? वत्स भट्टी। वत्स भट्टी कौन भाई? वत्स भट्टी। ये भी इस काल का शासन, इस शासन काल का विद्वान माना जाता है। बात करें तो यहाँ पर की बात करें जा रहे प्यारे दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें तो हरिसेन, हरिसेन विदर्भी और गोंडी शैली का आचार्य था। किसका? हरिसेन का एक एक करके लेते हैं हम। की बात करने जा रहे हैं हरिसेन। हरिसेन, हरिसेन विदर्भी, कौन सी भाई? विदर्भी व गोंडी, गोंडी, विदर्भी और गोंडी जो शैली था, शैली थी उसकी आचार्य था, शैली का आचार्य था। किसी के द्वारा? हरि हरिसेन के द्वारा ये प्रयाग प्रशस्ति लिखी गई है। किसके द्वारा? हरिसेन के द्वारा ये प्रयाग प्रशस्ति लिखी गई है। ये समुद्रगुप्त का विद्वान माना जाता है या समुद्रगुप्त के का राजकवि हुआ करता था। के द्वारा क्या लिखा गया? इसकी रचना की बात करें, इसकी रचना हरिसेन की रचना है वो प्रयाग प्रशस्ति। प्रयाग प्रशस्ति क्या भाई? प्रयाग प्रशस्ति की रचना है। और बात करें तो ये है किसके शासनकाल का? समुद्रगुप्त के, समुद्रगुप्त गुप्त का राज कविता ये राज कविता। हरिसेन किसका कविता भाई? हरिसेन समुद्रगुप्त का राज कवि माना जाता है। इसकी रचना, इसने किसकी रचना की? प्रयाग प्रशस्ति की रचना की, जो कहाँ से हमें इलाहाबाद से प्राप्त होती है। कहाँ से प्राप्त होती है भाई? इलाहाबाद से प्राप्त होती है। और बात करें तो वीरसेन की उदयगिरी गुहालेख की रचना की इसने। वीरसेन की बात करें, किसकी बात करें भाई? वीरसेन की। नेक्स्ट की बात करें वीरसेन, वीरसेन, वीरसेन ने क्या किया था? वीरसेन के द्वारा कौन किसकी रचना की जाती है भाई? वीरसेन के द्वारा कहा जाता है कौन सी गुहालेख, यानी कि उदयगिरी गुहालेख की रचना की की थी। कौन सा? उदयगिरी, उदयगिरी गुहा लेख की रचना की, की रचना की, की रचना की उदयगिरी गुहालेख की रचना किसके द्वारा की जाती है भाई? इसके द्वारा की जाती है वीरसेन के द्वारा। और इसी के साथ बात करें, ये चंद्रगुप्त द्वितीय का प्रधानमंत्री हुआ करता था। किसका? ये चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त सेकंड का प्रधानमंत्री हुआ करता था, प्रधान, प्रधानमंत्री था। क्या था भाई? ये चंद्रगुप्त द्वितीय का प्रधानमंत्री हुआ करता था। यहाँ से बात करें तो वत्स भट्टी। नेक्स्ट बात करें, की बात करें वत्स भट्टी की। किसकी बात करें भाई? वत्स, वत्स भट्टी। और वत्स भट्टी की बात करें कहा जाता है इसके द्वारा क्या किया गया? वत्स भट्टी के बारे में कहा जाता है प्यारे दोस्तों, क्या जानकारी मिलती है? ये ये है कुमारगुप्त। ये कुमारगुप्त का प्रथम का दरबारी विद्वान था। क्या था? दरबारी विद्वान था। ये कुमारगुप्त प्रथम का दरबारी विद्वान था। किसका? कुमार गुप्त प्रथम का दरबारी, दरबारी विद्वान था। क्या था भाई? दरबारी विद्वान था। ठीक है, दरबारी विद्वान था। उसके बाद बात करें तो यहाँ पर क्या जानकारी मिलती है? यहाँ पर जो जानकारी मिलती है, इसने मंदसौर प्रशस्ति की रचना की, जिसमें चौवालीस श्लोक माने जाते हैं। इसने मंदसौर, कौन सी? मंदसौर, मंदसौर प्रशस्ति, किसकी? मंदसौर प्रशस्ति की रचना की। किसकी रचना की? रचना की, मंदसौर प्रशस्ति की रचना की, जिसमें कितने? चौवालीस श्लोक है। कितने हैं? चौवालीस श्लोक है। किसने श्लोक माने गए हैं? जिसमें चौवालीस श्लोक माने गए। मंदसौर प्रशस्ति, मंदसौर प्रशस्ति कहाँ पर? एमपी में। कहाँ पर है ये मंदसौर भाई? एमपी में। और जहां से ही इसकी जानकारी प्राप्त होती है। और बात करें गुप्तकाल में, में दुखात नाटक, एकमात्र दुखात नाटक मृच्छकटिकम की रचना किसके द्वारा? शूद्रक के द्वारा की जाती है, याद रखना। नेक्स्ट बात करें तो चलिएगा नेक्स्ट बात करते हैं मृच्छकटिकम की शूद्रक। शूद्रक की बात करें, शूद्रक और शूद्रक एक कहा जाता है कि ये भी एक विद्वान था और इसके द्वारा रचना की जाती है। एक तो मृच्छकटिकम, मृच्छकटिकम कौन सा, मृच्छकटिकम की रचना की जाती है। और कहा जाता है ये शूद्रक की है, किसकी है, शूद्रक की। किसकी मानी जाती है वही, ये शूद्रक की है, शूद्रक की मृच्छकटिकम। और कौन सा माना जाता है, मुद्रा राक्षस, ये भी शूद्रक की मानी जाती है। ठीक है, मृच्छकटिकम जिसके बारे में कहा जाता है, इसका अर्थ क्या होता है, इसका अर्थ होता है वही माटी का खिलौना या गाड़ी। इसका अर्थ क्या होता है, माटी का खिलौना। क्या होता है, माटी का खिलौना। क्या होता है, माटी का खिलौना या गाड़ी। ठीक है, याद रखने का। मृच्छकटिकम का मतलब क्या होता है, माटी का खिलौना या गाड़ी होता है। ये किसकी रचना मानी जाती है, शूद्रक की रचना मानी जाती है, जिसके बारे में हमें जानकारी मिलती है, किसके बारे में, गुप्त काल के बारे में हमें जानकारी देखने को मिलती है। और बात करें तो यहाँ पर जो जानकारी मिलती है भाई, अब देखते हैं, देखिएगा विशाख दत्त के द्वारा कहा जाता है कि दो नाटक लिखे गए। किसकी बात कर रहे हैं हम, विशाख दत्त। नेक्स्ट विद्वान है विशाख दत्त। किसकी बात करें, विशाख दत्त, विशाख दत्त। और विशाख दत्त जो की रचना है, इसकी रचना की बात करें, इसकी रचना, और इसकी रचना कितनी है, दो नाटक लिखे गए। क्या, दो नाटक लिखे इसने। क्या लिखे भाई, दो नाटक लिखे गए। एक तो कौन कौन सा, एक तो ये वाला और एक ये वाला, है ना, दो नाटक हो गए, एक तो ये वाला और एक वाला। कहा जाता है कि एक तो मुद्रा राक्षस और एक देवी चंद्रगुप्तम। एक तो कौन सा, मुद्रा, मुद्रा राक्षस, कौन सा, एक तो मुद्रा राक्षस, एक देवी चंद्रगुप्तम। गुप्तम कौन सा लिखा, एक तो मुद्रा राक्षस और एक देवी चंद्रगुप्तम नाटक लिखा। इसमें कहा जाता है चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा शकराज की हत्या व ध्रुव देवी से विवाह करने की जानकारी मिलती है। इससे किसकी जानकारी मिलती है, चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा किसके, इसके जो जानकारी मिलती है प्यारे दोस्तों, इससे जानकारी मिलती है चंद्रगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा, द्वारा शकराज का अंत करना व ध्रुव देवी से विवाह करना, इससे प्यारे दोस्तों, ध्रुव देवी से विवाह की जानकारी मिलती है। किसकी जानकारी मिलती है? विवाह की जानकारी मिलती है, की जानकारी मिलती है, ठीक है, जानकारी प्राप्त होती है। ध्रुव देवी से विवाह करना और शक राजा को पराजित करने की जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? चंद्रगुप्त द्वितीय के द्वारा कहा जाता है कि इसको मार दिया गया। मार देने के पश्चात कहा जाता है कि इसके ऊपर किसकी अधिकार कर लिया था भाई, ये हमने पहले भी बात कर ली थी। पंचतंत्र और पंचतंत्र या कामसूत्र जो है ये किसकी कहा जाता है कि पंचतंत्र और कामसूत्र का वात्स्यायन की गुप्त काल में लिखी गई है। किसके में लिखी गई है? और देखते हैं किसकी बात करें, एक तो पंचतंत्र, पंचतंत्र, पंचतंत्र व वात्स्यायन, पंचतंत्र और वात्स्यायन कहा जाता है कि ये दोनों रचनाएं ये भी गुप्त काल में लिखी गई है। अर्थात वात्स्यायन और वात्स्यायन के द्वारा लिखी गई थी जो कौन सी रचना है, इसकी वात्स्यायन की जो रचना है प्यारे दोस्तों, एक मिनट इसको थोड़ा सा, कामसूत्र, वात्स्यायन की रचना कौन सी रचना? कामसूत्र, कौन सी? कामसूत्र, वात्स्यायन की रचना कामसूत्र। और ये किसके द्वारा? वात्स्यायन के द्वारा पंचतंत्र। और ये भी कब, यह रचना भी, यह रचना भी गुप्त काल में लिखी गई। कौन से? गुप्त काल की है। कौन से काल की है भाई? गुप्त काल की जानकारी देती है, अर्थात गुप्त काल से संबंधित रचना मानी जाती है। और क्या कहें, इसके बाद बात करें तो इसकी जो अरबी भाषा में अनुवाद किया जाता है किसका? पंचतंत्र का अरबी भाषा में अनुवाद किया गया, उसको क्या कहा गया? कलीला दमीना। क्या कहा गया? अरबी भाषा का जो अनुवाद है प्यारे दोस्तों, उसे क्या कहा गया? कलीला दमीना कहा गया। किसका? पंचतंत्र का। पंच पंचतंत्र पंचतंत्र का अरबी अरबी भाषा का अनुवाद अनुवाद कलीला दमीना कहलाता है, दमीना कहलाता है, कहलाता है। क्या कहलाता है भाई? कलीला दमीना कहलाता है। और कहा जाता है कि इसमें दो सियारों की कथा है। क्या है? कलीला दमीना में दो सियारों की कथा है, जिसके बारे में कहा जाता है कि ये राजस्थान में जो चित्रकला शैलियां हैं वहां पर चित्रीय भी किए गए हैं। और बात करें नेक्स्ट, अब इसकी बात करने जा रहे हैं, नेक्स्ट जो बात करने जा रहे हैं हम कालिदास। किसकी? कालिदास की बात करने जा रहे हैं। किसकी बात करने जा रहे हैं? कालिदास। और कालिदास का चित्र भी हम आपको दिखाते हैं। चढ़िएगा पास क्या अपने पास।
कालिदास, ये हो जाएगा आपका कालिदास। देखिएगा कालिदास का फोटो देख पा रहे हैं आपको, थोड़ा सा स्पष्ट नहीं दिख रहा होगा आपको, पुरानी फोटो है क्योंकि ना। ओके, अब दिख गया ये, ये जो फोटो देख रहे हैं आप कौन सा है ये, ये कालिदास का फोटो। ये जो देख पा रहे हैं प्यारे दोस्तों, ये कालिदास है, आपके महत्वपूर्ण विद्वान हुए हैं आपके ये साहित्य के सभी जगह कहा जाता है, इनके द्वारा काफी रचनाएं लिखी गई है। ठीक है, ये स्पष्ट दिख रहा होगा आपको। तो ये कालिदास की वास्तविक फोटो है, इस तरीके से लिखा करते थे। ये चाय का पोट लिखा रखा हुआ है और ये लिखने का कार्य कर रहे हैं। कौन है ये? कालिदास। कौन है भाई? किसकी बात कर रहे हैं हम? कालिदास। किसकी बात कर रहे हैं भाई? कालिदास, कालिदास। ठीक है, कालिदास की फोटो आप देख रहे हैं, आपके सामने है। कालिदास और कालिदास के द्वारा जो रचनाएं की गई, इन्हें भारत का शेक्सपियर, चार काव्य और तीन नाटक लिखे गए इनके द्वारा। क्या वैसे तो लिखे तो बहुत सारे गए, चार काव्य, चार के द्वारा क्या लिखा गया? चार काव्य और तीन नाटक व तीन नाटक लिखे गए, नाटक, तीन नाटक लिखे गए, ठीक है, के द्वारा लिखे गए। और बातें करते वही और क्या क्या रचनाएं इसकी, इनकी जो रचनाएं देखने को मिलती है वो कौन कौन सी रचनाएं देखने को मिलती है प्यारे दोस्तों, उसके हम जिक्र करने जा रहे हैं। मेघदूत अभिज्ञान शाकुंतलम, मेघदूत अभिज्ञान शाकुंतलम। और बात करें तो विदर्भी शैली में लिखी गई ऋतु संहार, क्या विदर्भी शैली में लिखी गई ऋतु संहार, ये भी इनकी रचना मानी जाती है। और बात करें तो यहाँ पर जानकारी मिलती है इनके काव्य की कुमार संभव, क्या कुमार संभव। और बात करें तो रघुवंशम, ये कहा जाता है कि इनकी रचनाएं हैं। चलो मैं यहाँ लिखता हूँ, आप सुनते जाना, देखते जाना। शैली विदर्भी शैली में लिखी गई। सबसे पहले तो इसकी इनकी शैली कौन सी थी, शैली की बात करें तो शैली की बात करें प्यारे दोस्तों, विदर्भी शैली। कौन सी? विदर्भी शैली। कौन सी शैली में लिखी गई इनके द्वारा? विदर्भी शैली। विदर्भी शैली में कौन कौन से लिखे गए? विदर्भी शैली में जो लिखे गए प्यारे दोस्तों, यहाँ ध्यान दें। एक तो ऋतु संहार, कौन ऋतु संहार और मेघदूत खंड, कौन सी? ऋतु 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 संहार दूसरा लिखा गया मेघदूत, मेघदूत खंड, मेघदूत खंड, ऋतु संहार और मेघदूत खंड, इन्हें विदर्भी शैली में लिखा गया। इनका और बात करें प्यारे दोस्तों, काव्य की बात करें तो इनके काव्य की अगर बात करें, काव्य किसकी बात करें, इनका जो काव्य है, काव्य कौन कौन सा है, एक तो अभी नाम लिया आपने कौन सा, कुमार संभव और रघुवंशम। एक तो कुमार संभव, कुमार संभव और रघुवंशम, ये दोनों क्या है इसके, कहा जाता है कि इसके प्रमुख काव्य माने जाते हैं। किसके, कालिदास के। किसकी, कालिदास की बात कर रहे हैं हम, इसके माने जाते हैं। ऋतु संहार काव्य, ऋतु संहार के बारे में कहा जाता है ये एक महाकाव्य है और इसकी ये प्रथम रचना है जो खंड काव्य है और छह सर्गों में खंड काव्य का विभाजन किया गया है। ठीक है, ऋतु संहार खंड काव्य चलेगा। और बात करें और देखिएगा, अब बात करने जा रहे हैं हम यहाँ पर किसकी रचना, क्या बात करने जा रहे हैं भाई, चलेगा नेक्स्ट। ये तो कालिदास की प्रमुख और प्रमुख रचनाएं हो जाती है। अब बात करते हैं गुप्त काल की और कौन कौन से प्रमुख रचनाकार या लेखक हुए हैं जिनके द्वारा रचनाएं लिखी गई है, कौन कौन सी रचनाएं लिखी गई है, ये विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको। कौन कौन सी देखते हैं, यहाँ पर देख रहे हैं क्या क्या जानकारियां प्राप्त होती है हमें। सबसे पहले हम यहाँ पर डालते हैं रचना, एक तरफ तो रचना और दूसरी तरफ विद्वान किसके द्वारा लिखी गई है, ठीक है, याद रखना। एक तरफ तो विद्वान लिख ले, या तो यहाँ पर विद्वान और दूसरी तरफ रचना, ठीक है, ये ध्यान रखना है, विद्वान साथी और एक तरफ रचना। गुप्त काल से संबंधित से संबंधित भाई, गुप्त काल से संबंधित जो रचनाएं हैं, किससे संबंधित भाई, गुप्त काल से संबंधित जो रचनाएं हैं उनका हम जिक्र करेंगे। सबसे पहले हम बात करें, कहा जाता है देवी चंद्रगुप्तम, और देवी चंद्रगुप्तम किसके द्वारा लिखी गई, मुद्रा राक्षस के द्वारा, ठीक है, किसके द्वारा, मुद्रा राक्षस। ये किसकी रचनाएं हैं, देवी चंद्रगुप्तम और मुद्रा राक्षस जो है विशाख दत्त की। किसकी, तो यहाँ पर देवी चंद्रगुप्तम, देवी चंद्रगुप्तम, और दूसरी रचना की बात करें तो मुद्रा राक्षस, मुद्रा राक्षस, ये दोनों रचना कुछ किसकी है भाई, ये दोनों रचना मानी जाती है, ये मानी जाती है, ये मानी जाती है विशाख दत्त की, ये मानी जाती तो रचना डायरेक्टली इधर रचना, इधर विद्वान, ठीक है, विद्वान, ठीक है। और यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका, तो इसको रचना को लिखने वाला कौन था? विशाख दत्त। कौन था? विशाख दत्त। कौन भाई? विशाख दत्त के द्वारा लिखी गई ये रचनाएं दोनों चंद्र देवी चंद्रगुप्तम और मुद्रा राक्षस जो रचनाएं हैं ये विशाख दत्त की रचना मानी मानी जाती है भाई, विशाख दत्त की रचना मानी जाती है जो गुप्त काल से संबंधित है। और बात करें तो दस कुमार चरित्र, कौन सी की बात करें? एक दस कुमार चरित्र, दस कुमार चरित्र, चरित्र, दस कुमार चरित्र, ये है दंडिन की। किसकी है ये? दंडिन की। किसकी है भाई? दंडिन की। ये रचना किसकी मानी जाती है? दंडिन की मानी जाती है। और यहाँ पर बात करें तो कहा जाता है किरात किरातार्जुनियम भारवी की। किसकी? किरातार्जुनियम, किरातार्जु किरातार्जुनियम ये किसकी है? ये भारवी की है। ये भारवी की। कौन से विद्वान की ये रचना? भारवी की। किरातार्जुनियम भारवी की रचना मानी जाती है। राकावध, राकावध ये वत्स भट्टी की। किसकी बात, बात करें? राका, राकावध, राकावध ये किसकी रचना है? ये वत्स भट्टी की। किसकी? वत्स भट्टी की रचना मानी जाती है। किसकी रचना मानी जाती है भाई? वत्स भट्टी की रचना मानी जाती है। राकावध किसकी है? वत्स भट्टी की रचना मानी जाती है। ठीक है, याद रह जाएगा। इसके पश्चात बात करें नेक्स्ट, नेक्स्ट जो बात करने जा रहे हैं प्यारे साथियों वो किसकी? अमरकोश। ये कहा जाता है अमर सिंह की है, ये संस्कृत का विश्वकोश है। अमरकोश अमर सिंह की है। किसकी? अमरकोश, अमरकोश। और अमरकोश किसकी है? अमर सिंह की। किसकी ये? अमर सिंह की। अमर सिंह की। किसकी है? अमर की सिंह की है। इसे क्या कहा जाता है? इसे संस्कृति का विश्व, संस्कृत का विश्वकोश कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे? संस्कृत का विश्वकोश कहा जाता है। क्या कहा जाता है? विश्वकोश कहा जाता है। इसका क्या कहा जाता है? इस रचना को अमरकोश को संस्कृत का विश्वकोश कहा जाता है। किसकी? अमर सिंह की। अमरकोश रचना अमर सिंह की है, जिसे संस्कृत का विश्वकोश कहा जाता है। ये विशेष रूप से ध्यान रखने है आपको। क्या ध्यान रखना है भाई? ये सारी रचनाएं ध्यान रखनी है, एक तरफ रचना और एक तरफ विद्वान, और इस तरीके से सारी की सारी चीजें याद रह जानी चाहिए। ठीक है, क्या भाई यहाँ पर सारी की सारी चीजें याद हो जानी चाहिए आप। अब बात करें आगे, आगे कहा जाता है कि न्यायावतार ये सिंहसेन की, न्यायावतार सिंहसेन की। किसकी?
न्याय अवतार कौन सी रचना की बात कर रहे हैं? न्याय अवतार, न्याय अवतार, न्याय अवतार किसकी है? सिंहसेन की। किसकी है? सिंहसेन की। किसकी भाई? सिंहसेन की। न्याय अवतार किसकी रचना है? ये न्याय अवतार रचना किसकी है? ये रचना, ये रचना और इधर विद्वान, ठीक है, विद्वान जिसके द्वारा ये रचना की गई। एक तरफ तो रचना, एक तरफ विद्वान, ठीक है, ये ध्यान रखना है। न्याय अवतार ये सिंहसेन की रचना मानी जाती है, याद रखिएगा। पत्र पत्र विष्णु शर्मा की, इसकी पत्र पत्र। नेक्स्ट बात करें पत्र पत्र कौन सी रचना की बात कर रहे हैं? पत्र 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 ये विष्णु शर्मा की, किसकी? विष्णु शर्मा की, विष्णु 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 शर्मा की, किसकी भाई? शर्मा की। ये पत्र पत्र जो रचना है ये विष्णु शर्मा की मानी जाती है, ठीक है। और बात करें तो ये याद रख लेना, कामसूत्र वात्सायन की है, मृच्छकटिकम शूद्रक की है, विशुद्धिगम बुद्ध घोष की है, विशुद्धिग विशुद्धिमग विशुद्धि मग विशुद्धि मग ये बुद्ध घोष की है, किसकी है? बुद्ध घोष की। और ये सारी रचनाएं किससे संबंधित है? ये सारी रचनाएं गुप्त काल से संबंधित मानी जाती है, ठीक है प्यारे दोस्तों। तो ये सारी रचनाएं किससे संबंधित मानी जाती है? ये बुद्ध घोष से संबंधित मानी जाती है। अब हम चर्चा करने जा रहे हैं, ठीक है, चर्चा करने जा रहे हैं। यहाँ पर विद्वान साथी हुए हैं अपने, कौन से विद्वान साथी हुए? चलेगा नेक्स्ट, ये हुए आपके विद्वान, और इन विद्वान का नाम क्या है? ये आपके आर्यभट्ट। कौन है? आर्यभट्ट। कौन से विद्वान है ये? आपके आर्यभट्ट। कौन है? आर्यभट्ट। चलिएगा इन आर्यभट्ट की बात करते हैं। ये बहुत बड़े विद्वान हुए, गणितज्ञ हुए हैं और गणित के विद्वान ज्ञाता हुए हैं। कौन है ये? पहले तो इनकी जो चर्चाएं करें, कौन है ये? आर्यभट्ट है, ठीक है, गणित के विद्वान हैं भाई। तो आर्यभट्ट कौन से है ये? आर्यभट्ट, आर्य, ठीक है, आर्यभट्ट। आर्यभट्ट के बारे में कहा जाता है कि इनका जन्म चार सौ छिहत्तर ईस्वी में पाटलिपुत्र में हुआ था। इनका जन्म कहाँ हुआ था? चार सौ छिहत्तर ईस्वी में पाटलिपुत्र में हुआ था। ये बहुत बड़े गणित के विद्वान माने जाते हैं, दशमलव पद्धति के विद्वान माने जाते हैं, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने वाले ये माने जाते हैं। इन्होंने पाई का मान तीन पॉइंट चौदह सोलह दिया, तीन पॉइंट वन फोर वन सिक्स दिया, तीन point one three point one.
फोर वन सिक्स जो दिया जाता है, पाई का मान इन्हीं के द्वारा दिया जाता है। इनके द्वारा दशमलव पद्धति दी गई। इनकी गणित के बहुत बड़े प्रकांड विद्वान हुए भाई। विद्वानों में इन्हीं कहा जाता है कि आर्यभट्ट के नाम से ही भारत का प्रथम उपग्रह छोड़ा गया था। आर्यभट्ट के नाम से भारत का प्रथम उपग्रह छोड़ा गया था। ऐसे विद्वान साथी कौन है भाई? ये आर्यभट्ट है। कौन है? किसकी बात कर रहे हैं, किसकी चर्चा कर रहे हैं? हम आर्यभट्ट की चर्चा कर रहे हैं। और आर्यभट्ट के बारे में कहा जाता है कि इनके द्वारा इनकी पुस्तक आर्यभट्टियम सूर्य सिद्धांत, दस गीतिका, ये रचनाएं मिलती है। इनका जन्म की बात करें तो जन्म जो है प्यारे दोस्तों, का जन्म की बात करें का जन्म का जन्म पाटलिपुत्र में हुआ। कहाँ हुआ? कहाँ पर हुआ? पाटलिपुत्र में। कहाँ पर हुआ भाई? पाटलिपुत्र में। बहुत बड़े गणित के विद्वान हुए हैं। क्या है ये? गणित के विद्वान हुए। और कब हुआ था पाटलिपुत्र में? चार सौ छिहत्तर ईस्वी में। कब हुआ? चार सौ छिहत्तर ईस्वी में। ये गणित के विद्वान थे। किसके विद्वान थे? ये गणित, गणित व खगोल शास्त्र, व खगोल शास्त्र के खगोल शास्त्र के विद्वान थे, खगोल शास्त्र के विद्वान थे। ठीक है, गणित और खगोल शास्त्र के विद्वान थे ये। कौन? ठीक है, अब बात करें तो इनके द्वारा कौन सी पुस्तकें लिखी गई? पुस्तक क्या इनकी पुस्तकों के नाम लिखे या इनकी रचनाओं के नाम लिखे तो कौन कौन सी प्यारे दोस्तों? आर्यभट्टियम, आर्यभट्टियम सूर्य सिद्धांत, दस गीतिका, आर्यभट्टियम, आर्यभट्टियम सूर्य सिद्धांत, सूर्य सिद्धांत, दस गीतिका, दस गीतिका, आर्यभट्टियम सूर्य सिद्धांत दस गीतिका। ये रचनाएं किसकी मानी जाती है? ये आर्यभट्ट की। खगोल विज्ञान या से गणित को अलग किया इन्होंने। किसका? खगोल विज्ञान को गणित से अलग किया इन्होंने। इन्होंने खगोल विज्ञान को विज्ञान को गणित से अलग किया, अलग किया। क्या खगोल विज्ञान को गणित से अलग करने वाले कौन हैं? यही आर्यभट्ट है आपके। कौन है भैया? आर्यभट्ट माने जाते हैं। और गणित को खगोल विज्ञान से, यानी कि खगोल विज्ञान को गणित से अलग करने वाले ये बहुत बड़े विद्वान माने जाते हैं आर्यभट्ट। कौन भाई? आर्यभट्ट। कि हम चर्चाएं कर रहे हैं कि ये भी गुप्तकाल में हुआ, इनका भी जन्म गुप्तकाल में हुआ था। गुप्तकाल से संबंधित विद्वान माने जाते हैं। इनको बीज गणित का जनक माना जाता है। क्या माना जाता है? और और बात करें तो इनको बीज गणित का जनक माना जाता है। क्या माना जाता है? इनको बीज गणित का जनक माना जाता है।
चलिएगा, ठीक है भाई, चलिएगा भाई, क्या चलिए भाई, ठीक है प्यारे दोस्तों, तो ये आर्यभट्ट के बारे में बात कर रहे हैं और आर्यभट्ट के बारे में और क्या क्या जानकारी मिलती है उसकी चर्चाएं करते हैं। सबसे पहले तो इन्होंने क्या किया, बीज गणित का जनक माना जाता है। इनको क्या माना जाता है, बीज गणित, इसका बीज गणित का, बीज गणित का जनक ये कौन है, आर्यभट्ट। और बात करें त्रिभुज की बात करें प्यारे दोस्तों, त्रिभुज, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाला, क्या क्षेत्रफल निकाला इनके द्वारा, इनके द्वारा त्रिभुज क्षेत्रफल, त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालने की जानकारी किसके द्वारा, आर्यभट्ट के द्वारा दी गई। ये भारत के प्रथम खगोल शास्त्री है। यह, यह भारत के प्रथम खगोल शास्त्री है, खगोल शास्त्री है। क्या है भाई, ये भारत के प्रथम खगोल शास्त्री है, ठीक है, प्रभु प्रथम खगोल शास्त्री है, यानी कि अर्थात पहले व्यक्ति माने जाते हैं जिसको खगोल विज्ञान का जनक या कहा जाता है, प्रथम व्यक्तित्व के धनी है जिन्हें खगोल विज्ञान के ऊपर इतना काम किया और कहा जाता है खगोल विज्ञान को कहाँ तक पहुंचाया, जन जन तक पहुंचाया। और कहा जाता है इन्हीं के द्वारा पाई का मान दिया गया, इनके द्वारा ही पाई का नाम मान दिया गया, इनके द्वारा, द्वारा पाई, पाई का मतलब जानते हो ना, पाई का मान मैं पाई लिखता हूँ।
पाई ऐसे लिखते हैं, पाई का मान three point one four six one six दिया, ठीक है। पाई का मान three point one four one six दिया, ठीक है, याद रखना। ये भी किसके द्वारा, इनके द्वारा ही दिया जाता है। और भी कई सारी जाती बातें हुई, सूर्य की स्थिति बताई इन्होंने, ज्यामिति का बारे में बताया। इसके बाद कहा जाता है वराहमिहिर है, धन्वंतरी है, ये वाग्भट्ट है, ये सारे विद्वान गुप्त काल से संबंधित रहे, ठीक है। अब बात करें, किसकी बात करने जा रहे हैं प्यारे दोस्तों, अब गुप्तकालीन थोड़ी सी स्थापत्य कला की जिक्र करते हैं। किसकी बात करें, गुप्तकालीन स्थापत्य कला की। गुप्तकालीन स्थापत्य कला, गुप्त काल की स्थापत्य काल की स्थापत्य कला, ठीक है, गुप्त काल की स्थापत्य कला, स्थापत्य कला देखिएगा गुप्त काल में कई सारे मंदिरों का निर्माण। सबसे पहले तो बात करें तो मंदिरों का जो निर्माण है वो गुप्त काल में प्रारंभ हुआ। कब प्रारंभ हुआ भाई? गुप्त काल के समय प्रारंभ माना जाता है। अर्थात मंदिरों का निर्माण, किस प्रकार के मंदिर होंगे, इनका सभी प्रकार के शैलियों का निर्माण कहा जाता है गुप्त काल से संबंधित माने जाते हैं और इसी गुप्त काल में प्रारंभ होता है। सबसे पहले बात करें तो यहाँ पर स्तूप, ये मुख्य स्तूप और मीरपुर खास सारनाथ का स्तूप जिसपे जानकारी मिलती है। किसकी बात करें तो स्तूप की बात कर ले। सबसे पहले तो बात करें स्तूप की, किसकी बात करें भाई? स्तूप। स्तूप की बात करें तो स्तूप में सारनाथ का स्तूप, तो कौन कौन से स्तूपों की जानकारी मिलती है हमें यहाँ से जो जानकारी मिलती है गुप्तकाल से, तो वो मुख्य स्तूप जो मानते हैं, एक तो मीरपुर खास का सिंह स्तूप, मीरपुर खास का स्तूप, मीरपुर खास स्तूप, स्तूप, ठीक है, मीरपुर खास स्तूप। और बात करें तो सारनाथ स्तूप, यूपी का स्तूप, कहाँ का? सारनाथ, सारनाथ का स्तूप, स्तूप कहाँ पर है? ये यूपी में। कहाँ पर है भाई? उत्तर प्रदेश में सारनाथ स्थल पर कहा जाता है कि ये स्तूप बना हुआ है। स्तूप क्या होता है, स्तूप आप अच्छे से जानते हैं। ये कहा जाता है यहाँ पर विहार वहां बनाए जाते हैं जहां पर बौद्ध के पवित्र स्थान होते हैं। जहां पर विहार की बात करें या स्तूप या विहार कहाँ पर बनाए जाते हैं, जहां पर बौद्ध धर्म से संबंधित वो स्तूप विहार कर दें या विहार कर दें, तो ये कहाँ बनाए जाते हैं? बौद्ध धर्म से संबंधित प्रकार की जानकारी मिलती है हम, या बौद्धों से संबंधित या बौद्ध धर्म के व्यक्तियों की जानकारी मिलती है, ये वहां पर बनाए जाते हैं स्तूप।
अर्थात बौद्ध से संबंधित जानकारी मिलती है या बौद्ध मंदिर जिसे कह सकते हैं आप। मंदिर तो अलग चीज होती है, लेकिन बौद्ध के जो जानकारी मिलती है, बुद्ध धर्म से संबंधित जानकारी मिलती है, वहां पर स्तूप का निर्माण करवाया जाता है। चलिए आगे बात करते हैं तो क्या क्या जानकारियां मिलती है भाई। कपिल वस्तु और बोध गया, सारनाथ से बिहार की जानकारी मिलती है। गुप्तकालीन मंदिर है जो नागर शैली में बने हुए हैं, ठीक है। बिहार की बात करें, बिहार, एक तो बिहार, जो बिहार कहाँ पर, तो कपिल वस्तु, सारनाथ, कहाँ कहाँ जानकारी मिलती है भाई? कपिल वस्तु, सारनाथ और बोध गया, ये बौद्ध धर्म से संबंधित होते हैं। इससे बौद्ध धर्म से, बौद्ध धर्म के पवित्र स्थल, बौद्ध धर्म के पवित्र स्थल, स्थल क्या कहलाते हैं? विहार, ठीक है। ये कहाँ कहाँ से प्राप्त हुए विहार, तो हमें जो जानकारी मिलती है, एक तो कपिल वस्तु कहाँ से मिलती है प्यारे दोस्तों? कपिल वस्तु, ठीक है। बोध गया, कहाँ? बोध गया, कपिल वस्तु, बोध गया। और क्या जानकारी मिलती है भाई? और जो जानकारी मिलती है हमें सारनाथ, कहाँ? सारनाथ, कहाँ से? सारनाथ। इन तीनों स्थानों पर से हमें बौद्ध विहार मिलते हैं। क्या मिलते हैं जानकारी? यहाँ से बौद्ध विहार की जानकारी मिलती है जो गुप्त काल से संबंधित माने जाते हैं। किससे संबंधित माने जाते हैं भाई? गुप्त काल से संबंधित माने जाते हैं। अब बात करते हैं मंदिरों की। किसकी बात करें? मंदिर की। किसकी बात करें? गुप्त काल से संबंधित मंदिर, गुप्त काल की। किसके मंदिर? किसके? गुप्त काल के। किसके भाई? गुप्त काल के। गुप्त काल के मंदिर की बात करें तो कहा जाता है कि सर्वाधिक जो स्थापत्य है इसी समय से, यानी कि मंदिरों का विकास, और मंदिरों का विकास गुप्त काल में किसमें? नागर शैली में, नागर शैली में बनाए जाते थे। कौन सी शैली में बनाए जाते थे? नागर शैली में बने होते थे, बने होते थे। ये यहाँ के मंदिर जो है किस शैली में बने होते थे भाई? नागर शैली में बने होते थे। ये विशेष रूप से ध्यान रखना है। गुप्तकालीन जो मंदिर हैं वो किस शैली में बने होते थे? नागर शैली में बने होते थे। कौन सी शैली? नागर शैली। विशेष रूप से ध्यान रखना है आपको, कहीं से भी प्रश्न पूछा जा सकता है गुप्तकाल के मंदिर कौन सी शैली में बने हुए थे? ये नागर शैली में बने हुए थे। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट जो बात करते हैं गुप्त के समय, गुप्त काल में तीन प्रमुख केंद्र थे। कौन कौन से? मथुरा, पाटलिपुत्र और सारनाथ। गुप्तों के समय कला के तीन प्रमुख केंद्र बात करें, गुप्तों के समय स्थापत्य कला के तीन केंद्र, कला के तीन प्रमुख केंद्र, तीन प्रमुख केंद्र, तीन प्रमुख केंद्र, ठीक है। कौन कौन से हैं हम नाम लेते हैं भाई, कौन कौन से हैं। यहाँ पर सबसे पहले उनका नाम लिखते हैं।
कौन कौन से हो जाएंगे? सबसे पहले बात करें तो यहाँ पर देखिएगा तीन प्रमुख केंद्र कौन कौन से गुप्तकालीन जो कला के प्रमुख केंद्र माने जाते हैं, कौन कौन से? मथुरा, पाटलिपुत्र और सारनाथ। मथुरा, मथुरा, पाटलिपुत्र, पाटलिपुत्र और सारनाथ, ये तीन प्रमुख कला के केंद्र थे, जिसमें से पाटलिपुत्र को सबसे ये जो मुख्य केंद्र माना जाता है, मुख्य केंद्र किसको माना जाता है? सारनाथ को। क्या माना जाता है? मुख्य केंद्र। मुख्य केंद्र किसको माना जाता है? सारनाथ को मुख्य केंद्र माना गया। मुख्य केंद्र किसको माना जाता है? सारनाथ का स्तंभ या सारनाथ को कला का मुख्य केंद्र माना गया। ठीक है, याद रखिएगा। ठीक है, मुख्य कला का केंद्र किसको माना जाता है? सारनाथ को माना जाता है। मंदिरों के निर्माण चबूतरे पर होता था और प्रारंभिक मंदिरों की छतें चपटी हुआ करती थी और शिखर, देखिए कहा जाता है कि जो मंदिरों का निर्माण है वो चबूतरे पर हुआ करता था। प्रारंभिक जो मंदिर हैं उनकी छतें चपटी होती थी। बाद में कहा जाता है कि ये जो छतें हैं वो शिखर नुमा होने लगी। कैसे होने लगी? फिर बाद में ये शिखर बनाए गए। क्या बनाए गए? अर्थात तो जो ऊपर शिखर बनाए जाते हैं ये बाद में अस्तित्व आते हैं। इसके पश्चात बात करें तो शिखर बने मंदिर का प्रथम उदाहरण जो माना जाता है वो देवगढ़ का दशावतार मंदिर माना जाता है। कौन सा माना जाता है? शिखर का प्रथम उदाहरण जो माना जाता है वो देवगढ़ का दशावतार मंदिर माना जाता है। कौन सा मंदिर माना जाता है? देवगढ़ का दशावतार मंदिर माना जाता है। यहाँ पर देखिए, ये देख रहे हैं आपको देवगढ़ का दशावतार मंदिर, ये शिखर युक्त जो है देवगढ़ का दशावतार मंदिर। एक मिनट, और एक मिनट।
चलिए ये है, देखिए आप, देवगढ़ का दशावतार मंदिर। ये सबसे पहले तो इसकी जानकारी मिलती है, कहाँ से मिलती है, किस प्रकार से ये देवगढ़ का दशावतार मंदिर क्या माना जाता है भाई? देवगढ़ का दशावतार मंदिर माना जाता है। और ये मंदिर को चबूतरे हुआ करते थे प्रारंभिक स्थल में, तो कहा जाता है कि चबूतरे टाइप ही हुआ करते थे, यानी कि ये ऊंचा नहीं हुआ करता था। पहले जो मंदिर बनाए जाते थे इतना, जो प्रारंभिक मंदिर बनते थे प्यारे दोस्तों, ये चबूतरे के रूप में ही बनते थे, इतने ही बनते थे। ये प्रारंभिक मंदिर इतने ही बनते थे। प्रारंभिक मंदिर, प्रारंभिक मंदिर, प्रारंभिक जो मंदिर बनते थे ये इतने ही बनते थे। लेकिन कहा जाता है कि ये शिला युक्त जो ये मंदिर माना जाता है, ये ऊपर बना हुआ मंदिर माना जाता है, देवगढ़ का दशावतार मंदिर है, ये प्रथम मंदिर माना जाता है। कौन सा मंदिर माना जाता है? शिखर युक्त प्रथम मंदिर माना जाता है। जो शिखर युक्त प्रथम मंदिर माना जाता है प्यारे दोस्तों, जो कहाँ का है? एमपी के झांसी में ही है। कहाँ पर शिखर युक्त ये प्रथम मंदिर माना जाता है, ठीक है। शिखर युक्त ये देवगढ़ का दशावतार मंदिर है। कौन सा है भाई? देवगढ़ का दशावतार मंदिर। क्या है? देवगढ़ का दशावतार मंदिर, ठीक है। देवगढ़ का दशावतार मंदिर है ये, ठीक है, ध्यान रखना है। यह यह शिखर युक्त, शिखर युक्त, शिखर शिखर युक्त प्रथम मंदिर है, प्रथम मंदिर है। कौन सा मंदिर है ये? देवगढ़ का दशावतार मंदिर शिखर युक्त प्रथम मंदिर माना जाता है, जो कहाँ पर? झांसी में बना हुआ है। कहाँ पर बना हुआ है? झांसी में बना हुआ है। और झांसी कहाँ पर है? यूपी में। कहाँ स्थित है ये? ये कहाँ पर है? झांसी। कहाँ पर है भाई? झांसी। और झांसी कहाँ पर है? यूपी में। झांसी भी कहाँ पर है भाई? यूपी में मानी जाती है। ये मंदिर स्थापत्य कला का प्रमुख नजारा माना जाता है। देवगढ़ का दशावतार मंदिर कहाँ पर है? यूपी में माना जाता है। इसका शिखर 12 मीटर ऊंचा है ना। इसका शिखर जो है, ये शिखर है, इसका शिखर कितना है? 12 मीटर ऊंचा है। कितना से है इसका शिखर? शिखर की ऊंचाई कितनी है? ये शिखर की ऊंचाई कितनी है भाई? ये शिखर की ऊंचाई 12 मीटर ऊंची है। कितनी है? ठीक है, तो इसके शिखर की ऊंचाई कितनी है? शिखर की ऊंचाई यहाँ पर लिख देता हूँ, के शिखर के शिखर की ऊंचाई, शिखर की ऊंचाई की बात करें, शिखर की ऊंचाई जो है बारह मीटर है। कितनी मीटर है प्यारे दोस्तों? बारह मीटर है। इसके शिखर की ये जो ऊंचाई देख रहे हैं, यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक की ऊंचाई जो देख रहे हैं प्यारे दोस्तों, ये जो ऊंचाई देख रहे हैं आप, ऊंचाई कितनी है? ये बारह मीटर है। कितनी ये? बारह मीटर है इसकी ऊंचाई, याद रखिएगा। ये शिखर है और इस शिखर की ऊंचाई कितनी है? ये देवगढ़ का दशावतार मंदिर माना जाता है। ये कहाँ से? झांसी एमपी, झांसी यूपी से प्राप्त हुआ है। कहाँ से प्राप्त होता है भाई? झांसी यूपी से प्राप्त होता है। ये गुप्तकालीन मंदिर माना जाता है। और बात करें तो नेक्स्ट बात करें प्यारे दोस्तों, तो और जानकारियां हम क्या मिलती हैं। नेक्स्ट बात करें तो और कौन कौन से मंदिरों की जानकारी मिलती है। और मंदिरों की जानकारी के भीतर गांव का लक्ष्मण मंदिर कानपुर से प्राप्त होता है। भीतर गांव, भीतर गांव का लक्ष्मण, भीतर गांव का लक्ष्मण मंदिर ये कहाँ से प्राप्त होता है? ये कानपुर से। कहाँ से? कानपुर। कहाँ पर है ये? भीतर गांव का लक्ष्मण मंदिर कहाँ पर बना हुआ है? ये कानपुर में बना हुआ है। कहाँ बना हुआ है भाई? भीतर गांव का लक्ष्मण मंदिर ये कानपुर में बना हुआ है। ठीक है, याद रखना, कानपुर भी यूपी में है। और उसके पश्चात बात करें के शिखर में भारत के सर्वप्रथम मेहराबों का प्रयोग किया गया है। इसके शिखर में, किसके शिखर में? इसके, इसके शिखर में, के शिखर में भारत में सर्वप्रथम मेहराबों का प्रयोग किया गया, मेहराबों का प्रयोग किया गया है, प्रयोग किया। भारत में सर्वप्रथम मेहराबों का प्रयोग कौन से मंदिर में किया गया है? ये कानपुर में किया गया। कानपुर का जो लक्ष्मण मंदिर है, इसमें जो कहाँ पर मिलता है? ये भीतरी गांव का। कौन से? भीतरी गांव का लक्ष्मण मंदिर कहाँ पर है? ये कहाँ पर है भाई? कानपुर में। कहाँ पर है? कानपुर में है आपका ये मंदिर। और कहा जाता है इसमें सर्वप्रथम भारत में मेहराबों का प्रयोग किया गया। मेहराब का मतलब है जो परिक्रमा के अंदर कुछ छोटे छोटे वो डिजाइनिंग वगैरह बनाई जाती थी और उसमें कहा जाता है झरोखों टाइप छोटे छोटे मेहराब निकाल दिए जाते हैं, या फिर वो एक हम बाउंड्री लाइन निकालते हैं तो उस बाहर निकला हुआ थोड़ा थोड़ा वो नजर आता है तो उसे मेहराब कहा जाता है। क्या कहा जाता है भाई? आउटलाइन के पास। गर्भगृह गुप्तकालीन मंदिरों का मुख्य विशेषता थी। ठीक है, गर्भगृह क्या थी भाई? गुप्तकालीन मंदिरों की मुख्य विशेषता थी। इसके बाद बात करें गुप्तकालीन में अधिकतर मंदिर पाषाण से निर्मित थे। किससे मंदिर निर्मित थे भाई? अधिकतर मंदिर किससे? पत्थरों से बने हुए थे और कहा जाता है कि यहाँ पर ईंटों का प्रयोग भी किया जाता है। लेकिन कहा जाता है कि यहाँ पर देखिए गुप्तकालीन में, गुप्तकाल में जो अधिकांश मंदिर है, इसकी बात करें गुप्त काल में अधिकांश अधिकांश मंदिर पत्थर से, पाषाण से बने हुए थे, पाषाण से निर्मित थे। किससे निर्मित थे भाई? पाषाण से निर्मित थे, अर्थात पत्थरों से निर्मित थे। अब कहा जाता है लेकिन ईंटों से भी कुछ मंदिर बने हुए थे। यहाँ पर क्या बने हुए थे? ईंटों से निर्मित मंदिर। किससे? ज्यादा तो किससे मिले हैं? पत्थरों से, लेकिन ईंटों से निर्मित, ईंटों से निर्मित मंदिर, ईंटों से निर्मित मंदिर, ईंटों से निर्मित मंदिरों की बात करें तो कहा जाता है क्या कौन कौन से यहाँ पर जिक्र करते हैं। सबसे पहले भीतरी गांव का मंदिर, कौन सा? भीतरी गांव का मंदिर, यानी कि भीतरी गांव का अभी हाल ही में जिक्र किया हमने, भीतरी गांव का मंदिर। जो भीतरी गांव का मंदिर कहाँ पर है? मंदिर कौन सा है? भीतरी गांव का मंदिर, और ये कहाँ है? कानपुर में। कहाँ पर? कानपुर में। ये भी ईंटों से निर्मित माना जाता है, कानपुर यूपी में बना हुआ है, ठीक है। और बात करें नेक्स्ट, चलेगा नेक्स्ट बात करें तो प्यारे दोस्तों सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर ये रायपुर छत्तीसगढ़ में है। कौन सा? सिरपुर का लक्ष्मण मंदिर, ये सिरपुर का, ये कहाँ है? रायपुर। कहाँ पर है प्यारे दोस्तों? रायपुर, ये छत्तीसगढ़ में, रायपुर छत्तीसगढ़, रायपुर छत्तीसगढ़ में बना हुआ है। कौन सा? सिरपुर का जो लक्ष्मण मंदिर है ये कहाँ पर है? ये भी कहा जाता है प्यारे दोस्तों ईंटों से निर्मित माना जाता है। कौन सा माना जाता है? ये भी ईंटों से निर्मित माना जाता है और ये कहाँ पर? रायपुर छत्तीसगढ़ में निर्मित है। उसके बाद बात करें प्यारे दोस्तों तो कौन से मंदिर की बात करने जा रहे हैं हम? हम बात करने जा रहे हैं पहाड़पुर का राजशाही मंदिर जो बांग्लादेश में है। पहाड़पुर का, पहाड़पुर का शाही मंदिर, शाही मंदिर ये कहाँ पर है? ये बांग्लादेश में। कहाँ पर है? बांग्लादेश में। कहाँ पर है? बांग्लादेश में माना जाता है। वर्तमान में कहाँ है? ये बांग्लादेश में बना हुआ है। कहाँ पर बना हुआ है? क्या? राजशाही मंदिर, पहाड़पुर का राजशाही मंदिर, ये से लिखूं शाही मंदिर।
या राजशाही मंदिर, पहाड़पुर का, चलिए राजशाही कर लो भाई जी, राजशाही कौन सा? पहाड़पुर का राजशाही मंदिर। ये कहाँ पर? बांग्लादेश में बना। ये ईंटों से निर्मित जो गुप्त काल के मंदिर है ये ईंटों से निर्मित माने जाते हैं। ज्यादातर जो मंदिर है वो किससे निर्मित भाई? भाई पाषाण से निर्मित हुए हैं। नेक्स्ट बात करते हैं और किसकी बात कर रहे हैं, इनमें पंचायत शैली का में भी गुप्त काल में मंदिर बनने लगे थे। ठीक है, पंचायतन शैली में भी गुप्त काल में मंदिर बने और बनने लगे थे और सर्वाधिक मंदिर जो बने हैं कहा जाता है वो एमपी में बने। गुप्त काल में पंचायत शैली में भी मंदिर बने हुए थे। गुप्त काल में पंचायतन शैली में भी मंदिर निर्माण, मंदिर का निर्माण होने लगा था, लगा था। ठीक है, यहाँ पर भी अर्थात यहाँ पर किसकी जानकारी मिलती है, इस काल में किसका निर्माण होने लगा था भाई? पंचायतन शैली में निर्माण होने लगा था। और ऐसे मंदिर कहाँ पर, ऐसे मंदिर कहाँ पर सर्वाधिक है, सर्वाधिक कहाँ पर है भाई? सर्वाधिक ऐसे मंदिर जो है वो कहाँ पर है? एमपी में। कहाँ पर है सर्वाधिक? किसमें? पंचायत शैली में निर्मित सर्वाधिक मंदिर कहाँ पर? एमपी में माने जाते हैं। ये विशेष रूप से ध्यान रखना। और जो देवगढ़ का दशावतार मंदिर है वो भी पंचायतन शैली में ही माना जाता है। कौन सी शैली में माना जाता है? देवगढ़ का दशावतार मंदिर वो भी पंचायती शैली में निर्मित माना जाता है। पर दोस्तों ये विशेष रूप से आपको ध्यान रखना है। चलिए नेक्स्ट बातें करते हैं। गुप्तकाल में सर्वाधिक मंदिर एमपी में मिले। कहाँ पे मिले भाई? एमपी में सर्वाधिक मिले हैं। ठीक है, ये सारे मंदिर मुख्य मुख्य रूप से हो जाते हैं। नेक्स्ट बातें करते हैं कि भाई अब बात कर लेते हैं, किसकी बात कर लेते हैं? गुफाओं की। चलिए, और ये है अजंता की गुफाएं, प्रकार से हम देख पा रहे हैं प्यारे दोस्तों, गुफाएं हैं अजंता की, एलोरा की गुफाएं, अजंता की एलोरा की गुफाएं हैं। ठीक है, भी हमें काल से, एक काल से मिलती, काल से हमें एलोरा की गुफाएं हैं।
ठीक है, अजंता एलोरा की गुफाएं हैं, ये अजंता और एलोरा की गुफाएं हैं। ठीक, अजंता और एलोरा की गुफाएं हैं। सबसे पहले अजंता की अजंता की गुफा की बात करें, अजंता की कौन सी गुफाओं की बात करें हम? अजंता की, अजंता की गुफा, ये अजंता की गुफाएं, ये अजंता की गुफाएं मानी जाती है। इसके बाद जो देख रहे हैं आप एलोरा, कौन सी? ये एलोरा की गुफाएं मानी जाती है। क्या मानी जाती है? एलोरा की गुफाएं मानी जाती है। ये प्रकार से छोटी छोटी कई सारी गुफाएं बनी हुई है जिसके बारे में कहा जाता है यहाँ से कई प्रकार का चित्राक्षर या चित्रित किए गए हैं। और ये अजंता की गुफाएं हैं जिसमें आप देख पा रहे हैं प्यारे दोस्तों, ये बारीक बारीक छोटी छोटी ये गुफाएं बनी हुई है, गुफाएं छोटी छोटी केव्स बनी हुई है, इनके अंदर ये बहुत सारी भीड़ लगी हुई है अंदर जाने के लिए लोगों की, और ये इधर लोग घूम रहे हैं इनके अंदर। ये अजंता की, ये अजंता की गुफाएं मानी जाती है। और इधर बात करें तो ये एलोरा की गुफाएं हैं, इनके अंदर यहाँ पर आदमी प्रवेश करता है और गुफा के अंदर अंदर जाके कहा जाता है ऐसा महसूस होता है कि हम धरती से अलग होकर कहीं ना कहीं स्वर्ग में आ गए हो, तो ऐसा महसूस होता है जब जाते हैं तो यहाँ पर घूमने। एक बार घूम के आइए, अजंता और एलोरा की गुफाओं में प्रवेश कीजिए। और अजंता और एलोरा की गुफा कहा जाता है। अजंता की जो गुफाएं प्यारे दोस्तों ये एक से सात कहा जाता है खड़ी, खड़ी हुई है, एक से सात रूप में खड़ी हुई है। और कहा जाता है ये कहाँ से मिलती है? औरंगाबाद महाराष्ट्र से मिलती है। कहाँ से प्राप्त होती है? औरंगाबाद। कहाँ? औरंगाबाद। औरंगाबाद कहाँ पर है भाई? महाराष्ट्र में। कहाँ पर? महाराष्ट्र से प्राप्त होती है। औरंगाबाद महाराष्ट्र से प्राप्त होती है। और यहाँ पर जाकर आप घूम घूम के बढ़िया से विहार करके आइए, अच्छे से आनंद उठाइए। कौन सी गुफाओं में? अजंता की गुफाओं में, जहाँ से कई प्रकार की कहा जाता है इनकी खोज जो की गई थी मद्रास में 1819 में की जा चुकी थी। कब की जा चुकी थी भाई? 1819 में इनकी खोज की गई। और इनमें जब खोजा गया, इनको ढूंढ ढूंढ कर निकाला गया, कहा जाता है कि ये रेजिमेंट के एक मद्रास रेजिमेंट का एक सैनिक था जो इनमें घुस के घूम घूम कर आया। तो कहा जाता है कि कई कई दिनों तो वो घूमता रहा घूमता रहा, लेकिन उसको निकलने का रास्ता नहीं, नहीं मिला। फिर बाद में वो बाहर निकल कर आता है। तो ये कहा जाता है कि बागोर नदी कौन सी नदी के तट पर मानी जाती है? बागोर नदी। कौन सी? बागोर नदी के तट पर मानी जाती है। नदी के तट पर बनी हुई है। किसके नदी पर? कौन सी नदी के तट पर बनी हुई है? अजंता की गुफाएं ये बागोर नदी के तट पर बनी हुई है। बहुत शानदार देख वाली देखती है। कहा जाता है इसका अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा भी इसका विवरण किया गया है, अर्थात अपनी पुस्तक में इनका विवरण प्रस्तुत किया है उन्होंने अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा। और क्या क्या जानकारियां प्राप्त की होती है हमें। ये जो मंदिर देख रहे हैं आप, देवगढ़ का दशावतार मंदिर के बाद ये है जो मंदिर देख रहे हैं आप।
चलिए एक मिनट, ये जो मंदिर है प्यारे दोस्तों ये खजुराहो मंदिर है। कौन सा मंदिर है ये? ये खजुराहो मंदिर है, ये खजुराहो मंदिर है। क्या ये खजुराहो मंदिर, कौन सा मंदिर है भाई? ये खजुराहो मंदिर है, खजुराहो मंदिर। कौन सा मंदिर है ये? खजुराहो मंदिर है। ये भी बहुत महत्वपूर्ण है, ये भी शिखर युक्त मंदिर माने जाते हैं। कौन से मंदिर माने जाते हैं? ये भी शिखर युक्त। कौन से? शिखर युक्त मंदिर है। कौन से मंदिर है? ये भी शिखर युक्त है, ये भी गुप्त काल से संबंधित माने जाते हैं। कौन से काल से संबंधित माने जाते हैं? ये खजुराहो मंदिर है। कहा जाता है कि ये खजुराहो मंदिर की बहुत बड़ी विशेषता यह है कि ये बहुत बारीकी से निर्मित होते हैं, अर्थात बहुत बारीकी से निर्मित होते हैं। और देख भी रहे होंगे आप कि किस कितनी बारीकी से निर्मित है, कि छोटी-छोटी मंजिलें किस तरीके से बनाई गई होगी, कितने प्रकांड विद्वान रहे होंगे बनाने वाले, जिसको पहले से जानकारी रही होगी कि कौन सा पत्थर कहाँ रखना है, तो किस तरीके से इनका निर्माण किया गया होगा। तो ये कौन सा है प्यारे दोस्तों? ये खजुराहो मंदिर है। ठीक है प्यारे दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट सेशन के साथ और नए जुनून और नए जोश के साथ। चलिए आज के लिए इतना ही काफी। बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।